नमस्कार, मैं अभिषेक राज। आज हम बात करेंगे BHEL अप्रेंटिसशिप के बारे में, जहां पे अप्रेंटिसशिप के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है BHEL की तरफ से, और ये इसका प्लांट BHEL हरिद्वार में आया हुआ है। तो BHEL हरिद्वार पे वेबसाइट पाने के लिए सबसे पहले आपको W W dot B H E L, ये वाला B H E L H W R dot C O dot in, ये वेबसाइट है। ये गूगल में सर्च करें तो ये पेज खुलेगा। इस पेज पे आने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा होगा करंट ओपनिंग। करंट ओपनिंग में आने के बाद यहाँ पे देखिए engagement of trade apprenticeship for April 2019, ये बैच का नाम है और इसमें अप्रेंटिसशिप के लिए आया हुआ वैकेंसी। तो चलिए इसको हम click करेंगे और यहाँ से हम देखेंगे इसको डाउनलोड करने के बाद। तो इसको यहाँ पे click करके, click करने के बाद ये नेक्स्ट पेज खुलेगा और इस पेज पे आप देख रहे हैं यहाँ सर्कुलर लिखा हुआ है, जहाँ पे click करेंगे आप इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन है और पार्ट वन है। इसके बाद, अ, फोटो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा पार्ट टू में इत्यादि है। और यहाँ से आप डायरेक्टली ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। चलिए इसका हम नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं। इसके बाद इसका पूरा डिटेल्स में हम जानते हैं कितना सीट है और किस तरह से अप्लाई करना होगा। तो चलिए इसको हम डाउनलोड करते हैं। तो चलिए ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है और यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड और ये रानीपुर हरिद्वार, हरिद्वार में इसका जो प्लांट है उत्तराखंड में, उसके लिए यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और इसमें जो आईटीआई ट्रेड से जिन्होंने क्वालिफाई किया उनके लिए यहाँ पे अप्रैल 2019 बैच के लिए बुलाया गया है। यहाँ पे सीटों की बात करें तो फिटर का 154 है, टर्नर के लिए 44 है, मशीनिस्ट के लिए 104 है, वेल्डर के लिए उनचास है, इलेक्ट्रीशियन के लिए इकसठ है, ड्राफ्ट में मैकेनिकल के लिए पाँच है और इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स के लिए तीन है, मोटर मैकेनिक्स व्हीकल्स के लिए एक है, कारपेंटर के लिए एक है, पैटर्न मेकर के लिए दो है, फोर्ज एंड हीट ट्रीटमेंट के लिए चार है, फाउंड्री मैन के लिए पंद्रह है। टोटल कुल सीट की बात करें तो चार सौ तैंतालीस सीट है। और यहाँ पे एज की बात करें तो आपका एज एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से काउंट किया जाएगा। न्यूनतम एज आपका अठारह साल होना चाहिए, अधिकतम आपका एज चौबीस साल होना चाहिए, जिसमें अगर आप समान वर्ग के अभ्यर्थी हैं उनके लिए सॉरी उनके लिए सत्ताईस वर्ष रही होना चाहिए, मिनिमम सत्ताईस साल होना चाहिए। और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए तीस साल, अनुसूचित जन जन अनुसूचित जाति जनजाति के लिए बत्तीस साल, और जो शारीरिक रूप से विकलांग है उनके लिए दस साल की अतिरिक्त छूट दी जाएगी। न्यूनतम योग्यता की बात करें तो हाई स्कूल उत्तीर्ण होना चाहिए और एनसीवीटी द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से वर्ष 2016, 17 और 2018 में आईटीआई करने वाले अभ्यर्थी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जिन्होंने 2016 में, 2017 में और 2018 में जिन्होंने आईटीआई किया है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दो हज़ार पंद्रह वाले नहीं अप्लाई कर पाएंगे और जो अपेयरिंग में वो भी अप्लाई नहीं कर पाएंगे, आपको पास होना चाहिए। और इसके लिए बता दें कि अगर आप किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर का आईटीआई लेवल का जॉब का तैयारी करना चाहते हैं तो आप मेरा कोचिंग इजी वे ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि पटना में, और तीन महीने क्लास करने के बाद आप किसी भी कंपनी BHEL हो या एनटीपीसी, किसी भी आईटीआई लेवल के जॉब का तैयारी इजीली कर सकते हैं, इजीली क्वालिफाई कर सकते हैं। पहले आपको एनसीवीटी एमआईएस पोर्टल पर जाकर पंजीकरण करना होगा। उसके लिए आपको इसका वेबसाइट W W dot apprenticeship dot G O V dot in पर जाना होगा। वहाँ पे आपको पंजीकरण करने के बाद वेबसाइट या, या ईमेल पर प्राप्त पंजीकरण संख्या, रजिस्ट्रेशन नंबर का प्रिंट आउट लेकर रखना होगा, क्योंकि ये आवेदन पत्र के साथ आपको संलग्न करना होगा, देना होगा। साथ ही अभ्यर्थियों को यह सलाह दी जाता है कि N C V T M I S portal पर पंजीकरण करते समय सभी विवरण सावधानी पूर्वक चेक कर रहे हैं और इसमें जो पहले इस पर पंजीकरण कर चुके हैं, जो पहले पंजीकरण किए हुए हैं, रजिस्ट्रेशन किए हुए, उनको दोबारा रजिस्ट्रेशन करने का जरूरत नहीं है। लेकिन वैसे अभ्यर्थी एक बार अपना एक्टिवेशन, एक्टिवेशन जरूर जांच ले कि आपका एक्टिव है या नहीं, और एक्टिव नहीं, डीएक्टिव हो गया है तो उसको एक्टिव करना होगा। उसके लिए आपको इसका जो एम आई एस पोर्टल का वेबसाइट है apprenticeship dot G O V dot in ये वाला, उस पर जाएं और अप्रेंटिसशिप एक्टिवेशन लिंक पर क्लिक करके इसको एक्टिवेट कर लें। इसके बाद आपके पास जो पंजीकरण संख्या मिलेगा ईमेल पे या वेबसाइट के माध्यम से, उसको रखना है और इसके बाद आपको आना है हरिद्वार का जो वेबसाइट है B H E L H W R dot C O dot in, इस पर आकर engagement of train apprenticeship April दो हज़ार उन्नीस BHEL हरिद्वार को क्लिक करना है और अप्लाई ऑनलाइन में जाकर अप्लाई करना। वहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर मांगेगा अप्रेंटिसशिप का, तो उसको यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन आपको प्राप्त हुए हैं उसको देना है, या पुराने जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं पहले वो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर वहाँ पे फिलअप करेंगे। इसमें नोट नंबर वन है ये अभ्यर्थियों के लिए के आईटीआई का जिला, अभ्यर्थियों के आईटीआई का जिला सेवा योजन कार्यालय हरिद्वार में नामांकन होना अनिवार्य है, किंतु turner machinist, foundry man, pattern maker एवं फोर्ज एवं हीट ट्रीटमेंट व्यवसाय के लिए जिला सेवा योजना कार्यालय हरिद्वार के अलावा भारत के किसी भी राज्य जिले में सेवा योजन कार्यालयों में आईटीआई पंजीकृत अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर लिख रखा है कि जो आईटीआई है आपका, उसको जिला सेवा योजन नियोजालय होता है, हर डिस्ट्रिक्ट में आपका नियोजालय होता है, तो वहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है आपका आईटीआई का। किंतु टर्नर मशीनिस्ट ये हरिद्वार में करना होगा। इस, इसके अलावा जो टर्नर में है, मशीनिस्ट में है, फाउंड्री मैन में है, पैटर्न मेकर है, फोर्ज एंड हीट ट्रीटमेंट वाले हैं, उनको भारत में कहीं भी किसी भी राज्य में किसी भी जिले में सेवा योजना जो कार्यालय है उसमें उनका आईटीआई का पंजीकृत होना आवश्यक है। इसके बाद आपको हम बता कि जो ओबीसी सर्टिफिकेट या कोई भी सर्टिफिकेट आप लाएंगे आरक्षण के लिए, जात कास्ट सर्टिफिकेट, उसको एक चार दो हज़ार सत्रह से पुराना जाति प्रमाण पत्र यहाँ पे नहीं चलेगा, वो उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आपको एक चार दो हज़ार सत्रह से बाद का होना चाहिए। इसके बाद अभ्यर्थियों को एनसीवीटी बोर्ड से आईटीआई उत्तीर्ण होना आवश्यक है, परंतु इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स तथा वेल्डर ट्रेड वाले अगर वो एस से उत्तीर्ण है तो वो भी यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। एस में केवल इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स है और वेल्डर है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि वे अभ्यर्थी जिन्होंने आईटीआई व्यक्तिगत अभ्यर्थी के रूप में किया है, वे उपयुक्त प्रशिक्षण हेतु योग्य नहीं है, जिन्होंने डिस्टेंस मोड से किया है। इसके बाद हम बता दें दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सत्रह और दो हज़ार अठारह में आईटीआई उत्तीर्ण अभ्यर्थी जिनको बोर्ड द्वारा अंकपत्र प्राप्त हो गया है, वे आवेदन कर सकते हैं। जिसको अंकपत्र प्राप्त नहीं हुआ वो आवेदन नहीं कर सकते हैं यहाँ पे। और जो BHEL के कर्मचारी हैं, उनके जितने भी रिश्तेदार हैं, पति, पुत्र इत्यादि, तो उनके लिए नामांकन करना, सेवा योजन कार्यालय में नामांकन करना अनिवार्य नहीं है। और इसके बाद हम बात करेंगे स्टाइफेंस का, कि सैलरी कितना मिलेगा। इसके लिए आपको मान के चलिए कि इसमें लिखा है कि सभी चयनित अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण अवधि में प्रथम वर्ष कंसोलिडेटेड जो स्टाइपेंस है उत्तर, उत्तराखंड राज्य सरकार द्वारा अधिकुशल कामगारों के लिए न्यूनतम प्रति माह का वेतन का 80 परसेंट या नब्बे परसेंट आपको दिया जाएगा। मतलब दस हज़ार से लेकर आपको सात हज़ार सात हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच में आपको यहाँ पे स्टाइपेंस मिल जाएगा। स्वास्थ्य की बात करें तो आवेदक एक का एक अच्छा स्वास्थ्य होना चाहिए और आपको मेडिकल टेस्ट कराना होगा। इसके बाद चयन की प्रक्रिया, चयन की प्रक्रिया 10 से अधिक वाले सीटों के लिए आईटीआई प्लस हाई स्कूल का परसेंटेज और इंटरव्यू का परसेंटेज जोड़कर मेरिट निकाला जाएगा, जिसमें सत्तर परसेंट वेटेज रहेगा आपका हाई स्कूल का और आईटीआई का, दोनों का मिला के, और इसके बाद तीस परसेंट इंटरव्यू का वेटेज दिया जाएगा यहाँ पे। लेकिन जिस सीट में, जिस रिक्ति में संख्या दस से कम है उनके लिए अभ्यर्थियों का उपयुक्त का चयन आधार मेरिट लिस्ट होगा केवल, उसमें इंटरव्यू नहीं होगा।
हरिद्वार करियर वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन पत्र को पूर्णतः भरने के उपरांत ऑनलाइन प्राप्त जो आवेदन है उसको प्रिंट आउट लेकर उस पर अन्य दस्तावेज जो इसके साथ अटैच करना है, डॉक्यूमेंट्स अटैच करके उसको डाक के माध्यम से आपको भेजना होगा और उस लिफाफे के ऊपर लिखना है ट्रेड अप्रेंटिसशिप अप्रैल 2019 हेतु आवेदन पत्र, ये लिखना होगा। और ये आवेदन आपका उन्नीस एक दो हज़ार उन्नीस एक दो हज़ार उन्नीस तक पहुँच जाना चाहिए, मतलब उन्नीस जनवरी तक पहुँच जाना चाहिए। और इसका पता है उप प्रबंधक कक्ष संख्या 29 मानव संसाधन विभाग, मुख्य प्रशासन मुख्य प्रशासनिक भवन BHEL हिप रानीपुर हरिद्वार उत्तराखंड। इसका जो पिन कोड है two four nine four zero three, यहाँ पे आपको भेजना होगा। तो चलिए आज के लिए इतना था। अगर आप मेरे फेसबुक ग्रुप में नहीं है तो वहाँ ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जहाँ पे प्राइवेट कंपनियों को लेकर अन्य चीज़ों को लेकर डिस्कस करते हैं। आप भी अपना डाउट वहाँ क्लियर कर सकते हैं। वहाँ सात हज़ार से ज़्यादा बच्चे हैं जो आपस में डिस्कस करते हैं। आप भी मेरा फेसबुक ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ से आप सीधे अप्लाई कर सकते हैं, मेरे फेसबुक ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो चलिए आज इतना था। Thank you so much. फिर मिलेंगे आपसे एक नए वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए।